फिल्म ओमेटा को सेंसर बोर्ड से मिला A-Certificant, नेशनल एंथम पर भी जताईया पत्ती नमस्कार दर्शकों आपके अपनी चैनल PMS मीडिया की बॉलिवुद जगत की खबरों में आपका बेहत स्वागत है राजकुमार राव की अपकमिंग फिल्म ओमेटा एक आतंकवादी पर आधारित कहानी है जिसमें आतंकवादी का किरदार राजकुमार राव निभा रही है लेकिन इस फिल्म से जुड़ी बड़ी खबर ये है कि हंसल महता की इस फिल्म से नेशनल एंथम को हटा दिया है राजकुमार राउख की फिल्म ओमेटा को संसर बोर्ड के पास भेजा गया था लेकिन बोर्ड ने फिल्म देखते वक्त एक सीन पर कडिया पत्ती जता दी सेंसर बोर्ड ने फिल्म से नेशनल एंथम को हटा दिया है और साथ ही बोर्ड ने फिल्म को ए सर्टिफिकेट के साथ पास किया है ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म में एक सीन था जब ओमर जेल में पिशाप कर रहा होता है और उस वक्ट बेग्राउंड में राष्टकान बज रहा होता है सेंसर बोर्ड ने इस पर कडिया पत्ती जताती हुए नेशनल एंथम को हटा कर दूसरा बैग्राउंड म्यूजिक लगाने को कहा और इस फिल्म को A-Certificate के साथ पास कर दिया सिर्फ यही नहीं इस फिल्म के रिलीज डेट को भी अब बदल दिया गया है नई रिलीज डेट आने के बाद ये फिल्म अब 4 माई को रिलीज होने वाली है हम दर्शकों को ये बता दे कि ये फिल्म Global Terrorist एहमद ओमर साईज शेख पर आधारित कहानी है ये फिल्म दुनिया के कई आतंगवादी घटनाओं को दिखाती है जिसमें अमेरिका का 9-11 और मुंबई का 26-11 अटेक शामिल है चलिए अब दीजे बॉलिवुड की खबरों से इजासत इस तरह की खबरें अपनी स्क्रीन पर पाते रहने के लिए हमारे चैनली PMS मीडिया को सब्सक्राब करना बल्कुल न भूले फिर हाजर होंगे जलती ऐसी खास खबर के साथ तब तक के लिए जासत दीजे नमस्कार